केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने आम चुनाव को लेकर की उच्च स्तरीय बैठक, सभी राज्यों और विभिन्न एजेंसियों के प्रतिनिधि हुए शामिल। छत्तीसगढ़ की मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने दंतेवाड़ा में होम वोटिंग प्रक्रिया का किया अवलोकन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ के लिए बस्तर से किया चुनावी प्रचार का आगाज। और लोकसभा चुनाव में नाम वापसी के बाद महासमुंद लोकसभा से सत्रह प्रत्याशी चुनाव मैदान में। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ लीना साहू। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों और पुलिस महानिदेशकों एवं केंद्रीय एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक लेकर शांतिपूर्ण और प्रलोभन मुक्त आम चुनाव सुनिश्चित करने निर्देश दिए हैं। इस बैठक की अध्यक्षता करते हुए मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने अपनी प्रारंभिक टिप्पणी में स्वतंत्र, निष्पक्ष, शांतिपूर्ण और प्रलोभन मुक्त चुनाव सुनिश्चित करने आयोग की प्रतिबद्धता व्यक्त करते हुए सभी हित धारकों से मिलकर काम आह्वान करने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर अवैध शराब, नकदी, नशीले पदार्थों, हथियारों और मुक्त उपहारों की आमद रोकने के लिए कड़ी निगरानी रखी जाए। इस दौरान आयोग ने अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र जैसे 11 राज्यों के चुनौतीपूर्ण क्षेत्रों में मतदान टीमों को पहुँचाने के लिए भारतीय वायुसेना और राज्य नागर विमानन विभाग के सहयोग की समीक्षा भी की। चुनाव आयुक्त ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू के साथ हुई बैठक में राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों एवं सीमाओं की रक्षा करने वाली सभी केंद्रीय एजेंसियों के शीर्ष अधिकारियों ने भाग लिया। निर्वाचन आयोग ने आगामी चुनावों में युवा और शहरी मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए सोशल मीडिया पर कई पहल और अभियानों की शुरुआत की है। आयोग मतदाताओं तक अपना संदेश पहुँचाने के लिए टर्निंग 18 और यू आर द वन अभियानों के माध्यम से आकर्षक विषयों, लोकप्रिय आइकॉन और उन्नीस सौ पंचानवे से 2010 के बीच जन्म लेने वाली पीढ़ी से जुड़ी यानी जेन जेड सामग्री का उपयोग कर रहा है। टर्निंग 18 अभियान का मुख्य उद्देश्य आगामी चुनाव में युवा मतदाताओं को आकर्षित करना है। इसका उद्देश्य पिछले चुनावों में शहरी और युवा मतदाताओं की उदासीनता के मुद्दों का समाधान करना भी है। यू आर द वन अभियान का उद्देश्य चुनावी प्रक्रिया में शामिल विभिन्न हितधारकों के अमूल्य योगदान की स्वीकृति देना है।
छत्तीसगढ़ के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने दंतेवाड़ा प्रवास के दौरान जिला मुख्यालय के कुम्हार रास निवासी 90 वर्षीय वरिष्ठ नागरिक लक्ष्मी नारायण सोनी के निवास स्थल जाकर होम वोटिंग की प्रक्रिया पूरी का अवलोकन किया। उल्लेखनीय है कि लोकसभा चुनाव के तहत पचासी वर्ष और उससे अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिक तथा दिव्यांगों के लिए होम वोटिंग की सुविधा के तहत मतदान दलों द्वारा उनके घर जाकर मतदान कराया जा रहा है। इस दौरान कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी मयंक चतुर्वेदी सहित निर्वाचन दायित्व से जुड़े अन्य अधिकारीगण उपस्थित थे। श्रीमती कंगाले ने अपने दंतेवाड़ा प्रवास के दौरान स्ट्रांग रूम और विभिन्न मतदान केंद्रों का भी निरीक्षण किया। उन्होंने सुगम मतदान के लिए सभी आवश्यक तैयारियां सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। वहीं स्ट्रांग रूम तथा मतगणना केंद्र में सुरक्षा व्यवस्था के संबंध में जानकारी ली। उन्होंने मतगणना कक्ष का अवलोकन किया और मतगणना केंद्र परिसर में मीडिया सेंटर तैयार कर मीडिया प्रतिनिधियों के लिए आवश्यक व्यवस्था सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। लोकसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ में पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को बस्तर में होगा। यहां भाजपा ने महेश कश्यप को प्रत्याशी बनाया है, वहीं कांग्रेस ने कवासी लखमा को मैदान में उतारा है। भाजपा प्रत्याशी के प्रचार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बस्तर पहुंचे और चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार का लक्ष्य 400 पार है और इसी लक्ष्य के लिए बस्तर के उम्मीदवार को जिताना है। जनता को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले 10 साल में देश ने जितनी प्रगति की है उसमें आप सबका योगदान रहा है। आप सबने विकसित भारत की आधारशिला भी मजबूत की। हमारी सरकार की सबसे बड़ी प्राथमिकता गरीब का कल्याण रही है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस ने कभी गरीब की चिंता ही नहीं की। उन्होंने कहा कि जनजातीय समुदाय हमेशा से भाजपा की प्राथमिकता रहा है और इसी आधार पर हम योजनाएं बनाते हैं। ये मोदी की गारंटी है।
हमेशा भाजपा की प्राथमिकता रही है। जिस आदिवासी समाज का हमेशा कांग्रेस ने तिरस्कार किया, उसी आदिवासी समाज की बेटी आज देश की राष्ट्रपति है। भाजपा ने ही छत्तीसगढ़ को पहला आदिवासी मुख्यमंत्री दिया है। भाजपा ने ही आदिवासियों के लिए अलग मंत्रालय, अलग बजट बनाया है। बीते दस वर्षों में आदिवासी कल्याण का बजट पाँच गुना बढ़ाया गया है। जब कांग्रेस सरकार थी तो पूरे देश में सवा सौ से भी कम एकलव्य आवासीय विद्यालय थे। आज सिर्फ छत्तीसगढ़ में ही सत्तर से अधिक एकलव्य विद्यालय है। कांग्रेस की सरकार के दौरान सिर्फ आठ दस वन उपजों पर ही एमएसपी मिलती थी। आज ये संख्या सौ के पास पहुँच रही है। साथियों, आपका सपना, और ये मोदी की गारंटी है, आपका सपना ही मोदी का संकल्प है।
उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान के लिए भी अपील की।
बस्तर में 19 अप्रैल को आप मेरे साथी महेश कश्यप जी को आशीर्वाद दीजिए। कांकेर में 26 अप्रैल को आप हमारे साथी भोजराज जी को ज्यादा से ज्यादा मतों से विजयी बनाए।
लोकसभा चुनाव प्रचार के अंतर्गत अब कांग्रेस नेता राहुल गांधी 13 अप्रैल को बस्तर में आम सभा को संबोधित करेंगे। कांग्रेस पार्टी चुनावी सभा की तैयारियों में जुटी है। बस्तर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा के परिप्रेक्ष्य में कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति पर सवाल उठाए हैं। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा है कि क्या भाजपा ने बस्तर के लिए अब तक क्या किया बताएँ। बैज ने नगरनार के विनिवेश पर सवाल उठाते हुए पूछा है कि अगर भाजपा कहती है कि नगरनार स्टील प्लांट को बेचा नहीं जाएगा तो फिर केंद्र सरकार अपनी विनिवेश की सूची से इसे हटाती क्यों नहीं है।
बस्तर का एक एक मतदाता, बस्तर का हर एक जनता एक ही सवाल पूछ रही है भारतीय जनता पार्टी से कि बस्तर से आदिवासियों का हक भारतीय जनता पार्टी क्यों छीन रही है, चाहे आरक्षण का हो या फिर जल जंगल जमीन का हो या फिर नगरनार स्टील प्लांट बेचने का हो। ये हमारा हक है, अधिकार है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी हमारे अधिकार को रोकने का प्रयास कर रही है। इस पे बस्तर का जनता भारतीय जनता पार्टी को जरूर जवाब देगी।
श्री बैज ने हसदेव में जंगल की कटाई पर भी सवाल उठाए हैं। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
दादू, आपका तारा मतलब?
बहुत प्यारा, बिल्कुल तुम्हारे जैसा।
पापा, ऑनलाइन फॉरेक्स ट्रेडिंग पर best offers, high returns, bonus deposit और इनाम जीतने का मौका।
हाँ बैल मुझे मार मतलब?
मुसीबत को बुलाना तुम्हारे पापा जैसे। आरबीआई कहता है आकर्षक ऑफर्स का लालच देने वाले अनधिकृत प्लेटफॉर्म्स पर फॉरेक्स ट्रेडिंग करना यानी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना।
इसका मतलब?
इन्हीं से पूछो।
समझा पापा।
आरबीआई कहता है
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
बिछ गई लोकसभा चुनाव की बिसात।
बढ़ गया सियासी घमासान। केंद्र में किसकी बनेगी सरकार? क्या है राजनीतिक दलों के दावे और क्या है उनकी हकीकत? हर राज्य की चुनावी खबर और जनता के मुद्दे। होगा चुनाव से जुड़ी हर खबर का अपडेट। देखिए जनादेश सिर्फ डीडी न्यूज पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। चुनाव आयोग की ओर से लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान करते ही रणभेरी बज गई है। चुनाव मैदान सज चुका है। भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो या फिर अन्य दल, सभी ने अपने अपने बड़े नेताओं को मैदान में उतार दिया है। अगले दो महीने में पूरा देश चुनावी रंग में रंगा नजर आएगा। पार्टी के उम्मीदवार हर दांव पेच आजमाते नजर आएँगे। आइए आज जानते हैं कि इस बार कौन से मुद्दे हावी होंगे और जनता जनार्दन किन मुद्दों पर किस पार्टी को वोट करेंगे।
मैं सोचती हूँ कि हम अभी देख रहे हैं जैसे कि स्टार्टअप्स कंपनी बहुत ज़्यादा आ रही है, तो मैं देखूँगी कि ये कि अभी स्टार्टअप कंपनी के लिए क्या क्या प्रोग्राम जो है वो सरकार लेके आ रही है, जिससे हम साथ ही साथ जो पुरुष है उनको फ़ायदा हो और महिलाओं को भी फ़ायदा हो। तो मैं स्टार्टअप कंपनी को बेस रखते हुए अपना वोट देना चाहूँगी।
और मैं आगे जाकर जो वोट करूँगा, मेरी जो नीति होगी वो ये होगी कि इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी और सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी उस इंडिविजुअल की क्या होती है कि जिस भी पॉलिटिकल पार्टी से वो इलेक्ट होकर आएँगे। मेरी जो पहली प्रायोरिटी रहेगी वो ये रहेगी कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कितनी होगी, क्योंकि हम छत्तीसगढ़ प्रदेश में ये देख रहे हैं कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो काफ़ी कम होती जा रही हैं। ये जो भी पिछली वैकेंसीज़ हैं वो अभी आ नहीं रही हैं। तो मेरा सबसे पहला मुद्दा तो वोट करने का यही रहेगा कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जितनी ज़्यादा आ पाए हम युवा पीढ़ी के लिए वो काफ़ी बेटर होगा।
हमारे पास बहुत विकास हो रहा है, लेकिन विकास होने के बाद में साफ़ सफाई बिल्कुल कम होती है। तो जहाँ साफ़ सफाई को ज़्यादा प्रचार किया जाएगा और जो हम जानवरों को देखते हैं जो रास्ते पर बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से इतने एक्सीडेंट्स होते हैं, तो ये सारी चीज़ों को जो पार्टी ज़्यादा फोकस करेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को संभालेगी एंड इन चीज़ों को प्रिवेंट करेगी और सफाई करेगी।
तो मुझे लगता है कि महँगाई दर, हम फीमेल्स बहुत कंसर्न रहती हैं, तो चीज़ें हमारे लिए ऐसी हो जाए जहाँ पे हमें लगे कि सरकार जो विकसित दिशा में जा रही है वहाँ पे हमको फ़ायदा मिल रहा है, थोड़ी हमारी सेविंग्स भी बूस्ट हो, साथ में थोड़ी महँगाई भी कम हो। सेकेंडली, हम सिक्योरिटी पे बात करना चाहते हैं। आज तो इतना अच्छा तो देश में हालात हो गए हैं कि हम चाहे तो कहीं भी ट्रैवल करें, कहीं भी अकेले चले जाए, सुरक्षा मिल रही है। आगे भी हमारे बच्चों के लिए ये सुरक्षा स्कूल एजुकेशन में भी बच्चों को मुहैया कराई जाए।
अच्छी सरकार लाने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि विकास करने वाली सरकार हो। जब तक विकास नहीं होगा, हम न वर्तमान अच्छा कर सकते हैं, न भविष्य अच्छा कर सकते हैं। तो हमको विकास करने की आवश्यकता है। मेरा तो मूल मंत्र यही है कि विकास जो है वो इम्पोर्टेंट है धर्म और ये सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन हम जो है विकसित भारत को ही चाहते हैं, विकासशील भारत को चाहते हैं, क्योंकि हम तो जो जैसा रहा हम रहे, लेकिन आगे जो है हमारी पीढ़ी अच्छी रहे, यही हम चाहते हैं।
मैं ये सोचता हूँ कि भारत को विश्व गुरु बनाने की क्षमता जिस लीडर में हो, बिना किसी पार्टी का नाम लेते हुए मैं ये बोलना चाहूँगा कि उसको हम अपना अगर वोट दें तो शायद हम सबका भविष्य जो है वो उज्जवल होगा। और ये बहुत क्लियर है पिछले पाँच दस सालों के जो हमारी ग्रोथ है उसको देखते हुए कि किस व्यक्ति में ये क्षमता है भारत को विश्व गुरु बनाने की। तो मैं अपना वोट तो उसी पार्टी को देना चाहूँगा और ये चाहूँगा कि लोग भी इस चीज़ को समझें कि हम किस तरीके से ग्रो कर सकते हैं, किस तरीके से अपने कॉम्पिटिटर्स को पीछे करते हुए अपने देश को आगे बढ़ा सकते हैं।
आज का जो मुद्दा है कि हमको वोट वोट किस बेसिस पे हमको देना चाहिए, तो हमारे पास राष्ट्रीय पार्टी बहुत सारे हैं, लेकिन हम हमको जो है शिक्षा, स्वास्थ्य एवं हमारी जो मूलभूत सुविधाएँ हैं उनमें जहाँ से विकास हो रहा है, जिस पार्टी का विकास हो रहा है, जिस पार्टी के द्वारा विकास हो रहा है, उसको देखते हुए हमको वोट कास्ट करना चाहिए।
दुर्ग जिले के मतदाताओं की मनस्थिति और जनता के मुद्दों को जानने आज दूरदर्शन समाचार ने शिक्षाविद, महिलाओं, युवाओं और आम जनता से प्रतिक्रिया ली। दूसरे चरण के लोकसभा चुनाव के नाम वापसी के दिन महासमुंद लोकसभा से 18 नामांकन में राष्ट्रीय जनसभा पार्टी के उम्मीदवार धन सिंह कोसरिया ने अपना नाम वापस लिया है। इसके बाद महासमुंद लोकसभा से 17 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। इनमें तीन मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल भाजपा, कांग्रेस, बसपा, छह पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त दल Hamar Raj party, right to recall party, Shakti Sena, Bharat Desh Sundar Raj party, Gondwana Gantantra party, Bharatiya Shakti Chetna party एवं आठ निर्दलीय प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं।
पत्र के वापसी का समय तीन बजे तक निहित था। राष्ट्रीय जनसभा पार्टी के एक उम्मीदवार हैं धन सिंह कोसरिया, उन्होंने अपना नॉमिनेशन वापस लिया। इस प्रकार हमारे पास में अब महासमुंद लोकसभा अंतर्गत सत्रह निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थी हैं, जिसमें तीन मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय राजनीतिक दल से हैं और छः रजिस्ट्रीकृत गैर मान्यता प्राप्त दल के उम्मीदवार हैं, साथ ही आठ निर्दलीय उम्मीदवार हैं।
लोकसभा चुनाव के अंतर्गत महासमुंद में 26 अप्रैल को मतदान होगा। इसके लिए प्रशासन ने व्यापक तैयारी की है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।